Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज की जो रेसिपी है वो सदियों से चली आ रही है, जिसे हम सभी ने कभी ना कभी ज़रूर खाया होगा। या बच्चे, बड़ों और बूढ़ों सभी को बहुत पसंद आती है। यह बनाने में बहुत आसान है। इसे बनाने के लिए कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। यह टेस्टी और हेल्दी होने की वजह से एक Perfect Dinner recipe है टेन प्लस मंथ बच्चों के लिए, और आप इसे बच्चे को कभी भी दे सकते हैं। आपका बच्चा न केवल इसे स्वाद लेकर खाएगा, बल्कि इससे बच्चे का वज़न भी तेज़ी से बढ़ता है।
इसे बनाने के लिए एक बड़ा बोल लिया है। अब हम इसमें आधा कटोरी या पाँच से छः बड़े चम्मच के करीब गेहूँ का आटा ऐड करेंगे। आटे को फैलाकर बीच में थोड़ा स्पेस बना लेंगे। अब इसमें बहुत थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अब हम इस आटे को मिल्क की हेल्प से अच्छे से गूंथ लेंगे। अगर आप भी इस बात पर यकीन करते हैं कि नमक के साथ मिल्क यूज़ नहीं करना चाहिए तो आप नमक को न मिलाएं। हम इस आटे को मिल्क से गूँथेंगे जिससे यह बहुत सॉफ्ट रहेगा। अब हम इसका एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। अब इसे बेलन की मदद से बेलेंगे, जैसे कि पराठे को बेलते हैं। बीच में थोड़ा सा घी लगाएंगे। आप इसे किसी भी शेप में बेल सकते हैं। ध्यान रहे कि हमें इसे थोड़ा सा मोटा ही रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये हमारा पराठा बन गया है। अब एक तवा गर्म कर लेंगे और उस पर पराठे को सेकने के लिए रख देंगे। जैसे ही पराठा एक साइड से सिक जाएगा, इसे पलट देंगे और घी लगाएंगे। ऐसा ही दूसरी साइड भी करना है। इसे हम पराठे की तरह सेक लेंगे। इसे बनाने के लिए घी का ही इस्तेमाल करें, किसी भी तरह के ऑयल का यूज़ नहीं करें। जैसे ही पराठा सिक जाएगा और थोड़ा ठंडा हो जाएगा, इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। आप जितना छोटा टुकड़े कर सकते हैं उतना छोटे टुकड़े कर लें। अब हम इसे दोनों हाथों की मदद से मसलेंगे, जिससे इसका बारीक पाउडर जैसा बन जाएगा। आप चाहें तो इसे मिक्सर में ग्राइंड भी कर सकते हैं, पर माँ के हाथों का स्वाद ही कुछ और होता है। दो से तीन मिनट में यह दरदरा हो जाएगा।
अब हम इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच मिश्री पाउडर। अगर मिश्री पाउडर नहीं है तो आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे one fourth spoon dry fruit powder, जिसकी रेसिपी की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है।
अब हम इसमें 200 ml के करीब गाय का दूध ऐड करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे। पाँच से सात मिनट बाद हमारी रेसिपी बनके तैयार है। अब आप इसे बच्चे को खिलाएं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।